इस विडियो में हम जो ऐसे है फॉम सम पुलीसमें इना मॉरल उसके पॉस्टन आंसर देखते हैं पहला कॉस्टन है वट वर दर पुलीस चार्जेज अगेंस जी के चैस्टन एंड वाइव वॉज ही इकुटेट के पॉलीस ने क्या इल्जमात लगाए थे राइटर के उपर और फिर उसको छोड़ क्यूं दिया था या उसको रहा क्यूं कर दिया गया था ठीक है दा राइटर वाज लगाए ले ली पासंग टाम इन दा वुड्स अफ योक्शाइर के राइटर यानी जी के चैस्टन जो हैं वो बहुत ही अच्छे मिजाज में फुरसत के लमहात अपने जो थे वो योक्शाइर के जंगल में गुजा रहे थे यानी फारे थे तो इस वज फंदोज हो रहे थे उसमें नेच्रल ब्यूटी भी थी एंड ग्रीन डी ओफ पॉरेस्ट के ये सारी चीजें जो पुदरती में अमजाहिर थे उन सबसे बहुत फंदोज हो रहे थे उनके पास एक चाकू था जो के वो दरख के उपर फेंक रहे थे क्यों भेंक रहे थे इसलिए कि उनको स्टिवनसें के नॉवल जो थे वो बहुत शौक से पढ़ते थे और स्टिवनसें के नॉवल में जो हीरो होता है वो अमूमन चाकू से अपने दुश्मनों से भी मकाबला करता है और चाकू उसका में हत्यार होता है जिसे वो मुक्तलिफ तरह के समझ लेंगी करतब दिखाता है तो वो बहुत ही उसके हेरो से इंप्रेस होते थे तो इसलिए फारिग थे तो उन्होंने भी अपने आपको शायद हेरो समझा और वो जो हैं चाकू दरख के उपर फेंकना शुरू हो गए अचानक ही कहीं से दो पुलीस वाले आएं हैं और इन से सवाल औ जवाब करने शुरू कर दिए ठीक है पहला सवाल या पहला इल्जाम जो पुलीस वालों ने राइटर पे लगाया वो ये था पहला इल्जाम उन्हों ने ये लगाया कि आप चाकू से खंजर से इस मासूम दरख को नुकसान पहुंचा रहे थे और जाहर है कि इतना तेज चाकू रखना जो अपने जाती तहवील में रखना भी बहुत ही शक्त का बाइस था और जाहर है ये खतरनाक बात भी थी पुलीस मैं इन्वेस्टिगेटेड़ हम पुलीस वालों ने उन से तहकीक शुरू कर दी और पुलीस वालों ने बहुत अजीब और गरीब तरह के सवालाद करने शुरू कर दी है वो हमने समरी में देखे हैं आप उसको देख सकते हैं कि उनकी पसंद क्या है ना पसंद क्या है एडरिस क्या है रहते कहा है जैपनीस वार के बारे में व्यूज बताएं इसके लावा उनके मुटलिफ तरह की और बात उनों ने पूछने कर दी शुरू कर दी ठीक है और उनने कहा किया ये कहा कि इट वाज दे डियूटी अप पुलीस मैं तो कीप एन आइ अन दे स्ट्रेंजर्स उनने कहा कि पुलीस वालों की ये डियूटी है कि वो स्ट्रेंजर्स के उपर अजनबियों के उपर नज़र रखे especially those roaming purpose lessly और खास तोर पे ऐसे लोग जो उसे लाके में बगएर किसी वज़ा के घूम फिर रहे होते हैं ठीक है चेस्टर टेंड बिंग गेस्ट ऑफ मिस्टन ब्लाइक अफ लाइकली वाज अ स्ट्रेंजर तो लिकालिटी और पुलीस मैं और चेस्टर टेंड चूर्प इस लाके की बहुती मिशूर श चाकस था उसकी घर में महमान थे वो उस लाके में भी नें थे और जाहरे उस लाके की पुलीस के बारे में भी कुछ जहाइदा नहीं जांते थे but he was acquitted as policeman could not substantiate the charges against him लेकिन उनको इसलिए रहा कर दिया गया कि पुलीस वाले जो हैं वो उनके इल्जमात को भी थाबित ना कर सकी and importantly he was a guest of a known person of that area और सबसे जरूरी बाजे थी कि चुँके उस इलाके के बहुत ही मशूर शक्स के साथ वो रह रहे थे the writer was lucky to establish his identity as being a journalist in the daily news और एक और बार भी important ये थी कि writer की बहुत खुशकिसमत ही थाबित हुई कि उन्होंने अपनी identity शो कर दी अपनी शनाख शो कर दी कि वो एक बहुत मशूर अफ़बार में एक journalist के तोर पर भी काम कर रहे थे he has also explained that he was a guest at the wealthy and influential family of the locality और उन्होंने ये भी थाबित कर दिया कि मैं इस इस इलाके के बहुत मिशूर बंदे के घर में महमान हूँ he was considered trustworthy and noble because of his connections और जाहर है इसी वज़र उनको बहुत trustworthy समझते हुए उन इल्जमात से बरी कर दिया और उनको रहा नहीं यानि उनको पकड़ा तो था ही नहीं जारे सिर्फ इल्जमात लगाए थे अगला question हम देखते हैं पिलीसमें इंचेस्टेटन ऐसे behave exactly like our own police elucidate ये भी एक दो दफार पास्ट पेपर्स में ये question आया है कि जो from some policeman and a moral क्या policeman के दो character हैं वो बिलकुल हमारे अपने अलाके की या हमारे अपने मुल्की police की तरह से behave करते हैं इस बात को explain करें ठीक है जी चेस्टेटन ने इस essay में police department पे बहुत ज्यादा तनकीद की है it is not only in England but also everywhere else this is exactly what happens ठीक है कि ये सिरफ England की ही police ऐसी नहीं है बलके तकरीबन सारी ही जगों पे ऐसा ही होता है in this essay the policeman charged the writer with the damaging of a tree with a small knife police वालों ने जैसे ही writer के हाथ में चाकू देखा तो उन्होंने उस पर इल्जाम लगा दिया कि तुम एक दरख को जो है वो नुकसान पहुंचा रहे हो firstly they insulted him but they left him when the writer told them that he was a journalist and had connection with influential people उन्होंने पहले तो उसको डांटना डपटना और उसकी insult करनी शुरू की लेकिन जैसे उनको ये पता चला कि एक मशूर बंदे का महमान है तो उन्होंने उसको छोड़ दिया the writer concludes that the policeman had different treatment with different people T-R-E-A-T-M-E-N-T ठीक है इसमें spelling correct कर ले writer जो है वो ये नतीज़ा निकालता है कि policeman मुक्तलिफ लोगों के साथ मुक्तलिफ जो है वो सुलूप करती है पाकिसानी पिलीस also have two sets of laws और पाकिसानी पिलीस के भी इसी तरह के laws है one for the rich and one for the poor और जाहरे अमीरों के लिए और है और गरीबों के लिए और है for the rich they have very soft corner the big crime of an elite class becomes a minor offense but for the unprivileged class the mistakes becomes crime कि जो अमीरों के बहुत बड़े बड़े गुनावी जो हैं वो हलका फुलका सा जुर्म बन जाता है और जो अरंदर प्रिविलिश्ट क्लास है यानि जो गरीब लोग है उनकी छोटी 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 गल्तियां भी उनके बहुत बड़े गुनाव बन जाते हैं और जाहर है कि वो गरीबों के साथ बहुत ही बुरा सुलू करते हैं Most of the policemen of our country are dishonest and corrupt और जादा तर जो लोग हैं police department में वो dishonest भी हैं और वो corrupt भी हैं They do not respect women, old people and even the children. This is the reason of the highest crime rate in our country which needed to be dealt with strict hands और यही वज़ा है कि हमारे मुल्क में जो crime rate है वो बहुत जादा है और इसको कड़े हातों लिया जाना चाहिए ठीक है hopefully आपको यह समझ आ गया होगा अगर इस पे यह question आता है comparison का तो जाहरे आप इसमें सिरफ comparison लिखेंगे और main story में से थोड़ा सा तेंट लिखेंगे Thank you so much जी, Allah आपिस